हेल्थ, ब्यूटी और प्रोडक्ट्स के रिव्यू से रिलेटेड जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।
पर प्रयोग करने से बैक्टीरियल इन्फेक्शन में जो लाभ होगा वो आपने सोचा ना होगा। दोस्तों, ये दालचीनी है, ये जो दिख रहा है ये दालचीनी है। प्रत्येक घरों की रसोई में इसका स्थान फिक्स है, क्योंकि ये वैदिक काल से हमारी रसोई में अपना स्थान बनाए हुए है। दोस्तों, दालचीनी का इस्तेमाल अगर सूप बना के किया जाए तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन को कम किया जा सकता है, खास करके जिन लोगों में एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस डेवलप होने से फीवर ठीक नहीं हो पा रहा है। ऐसे केसों में दालचीनी एवं पुदीने की पत्ती का सूप पीने से बहुत ही मदद मिलती है। दोस्तों, अभी तक यह माना जा रहा था कि एंटीबायोटिक ज़िंदगी बचाती है, लेकिन पिछले दशकों से बैक्टीरिया की प्रजाति बढ़ रही है। जिन इन्फेक्शन को ठीक करना आसान था वो एंटीबायोटिक्स बैक्टीरिया के प्रति अभ्यस्त हो चुके हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की ओर से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस क्राइसिस को ग्लोबल हेल्थ फूड सिक्योरिटी के लिए एक चेतावनी बताया गया है। दोस्तों, दालचीनी में एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी मौजूद है जो पुदीना में मौजूद बॉडी डिटॉक्स के साथ संयोग कर डाइजेशन को कंप्लीट करता है और बैक्टीरिया को सफाया करता है, इसलिए इसके सूप का प्रयोग जरूरी है। दोस्तों, सूप बनाने के लिए ये दालचीनी जो है, ये दालचीनी को छोटे-छोटे टुकड़ों में, ये देखिए छोटे-छोटे टुकड़ों में ऐसा काटने के बाद लगभग एक चम्मच में इसको लेंगे, एक दो ग्राम के लगभग, एक से डेढ़ ग्राम के लगभग आप इसको बनाएंगे और एक गिलास पानी में इसको बना के एक गिलास पानी में एक छोटा सा गिलास लेंगे जो, जो कि 200 एम एल तक, एक गिलास पानी में इसको डालने के बाद इसको एक गिलास पानी छोटे-छोटे टुकड़े करके एक गिलास पानी में डाल देंगे। और फिर ये पुदीना की जो पत्ती दिख रही है, पुदीना की पत्ती मार्केट से कहीं से भी आप पुदीने की पत्ती को लाएंगे और पुदीने की 5-6 पत्तियों को तोड़ के और एक किसी भी एक पॉट में, बर्तन में डाल देंगे। डालने के बाद इसको गैस स्टोव पे चढ़ा देंगे। चढ़ाने के बाद ये ढक के रख देंगे और पाँच से पाँच मिनट से सात मिनट तक इसको बॉयल करेंगे। बॉयल करने के बाद इसको छान के और वही सूप का यूज़ करना है। दोस्तों, इसमें आप स्वाद के लिए काला नमक का यूज़ कर सकते हैं, ब्लैक सॉल्ट जो बोलते हैं, वाइल्ड ब्लैक सॉल्ट। और दूसरा फिर जो लवण भास्कर होता है, ये लवण भास्कर जो है, लवण भास्कर का भी आप यूज़ कर सकते हैं। लवण भास्कर, लवण भास्कर के चूर्ण को आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, ये लवण भास्कर का चूर्ण है, लवण भास्कर का चूर्ण को यूज़ कर सकते हैं, इससे थोड़ा सा टेस्टी हो जाएगा।
तो दोस्तों, ये इसको बॉयल करने के बाद छानने के, किसी भी छन्नी से छान के और इसको एक गिलास बना लेंगे। बनाने के बाद इसको चाय की तरह, सूप की तरह इसको यूज़ करेंगे। इसको यूज़ करने से आपका डाइजेशन पावर जो है बढ़ जाएगा। डाइजेशन और बैक्टीरिया को ये कम करेगा, ख़त्म करेगा। सप्ताह में मोस्टली इसको तीन से चार बार यूज़, तीन से चार दिन यूज़ करना चाहिए। दोस्तों, इसमें पुदीना में मौजूद जो बॉडी डिटॉक्स होता है, बॉडी डिटॉक्स ये डाइजेशन को ही कंप्लीट नहीं करता है, बल्कि ये त्वचा के लिए, स्किन के लिए भी फ़ायदेमंद है। इस तरह से हम देखते हैं कि ये छोटा सा चीज़ जो इसको घर में तैयार करके हम यूज़ कर सकते हैं, हमारे लिए कितने फ़ायदेकारक होता है। इस तरह से दोस्तों, अगर आपका भी कुछ इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन का प्रॉब्लम होता है, वो ठीक नहीं हो रहा, किसी भी मेडिसिन को यूज़ करने से वो ठीक नहीं हो रहा है, तो इसके लिए आप इसको घर में तैयार करके खुद ही यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करेंगे और इसको लाइक करेंगे और ज़रूरत ज़रूरतमंदों को इसको शेयर करेंगे, जिससे कि घर में कम खर्चे में और अच्छा चीज़ बना के यूज़ करके वो लाभ ले सकें। धन्यवाद।